नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। दोस्तों चैनल पर फर्स्ट बार पे जा रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों आपको पता है कि आंगनबाड़ी से जुड़ी जो कोई भी अपडेट्स होती हैं वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं, वो भी विद प्रूफ के साथ। जी हाँ दोस्तों, आज हो चुकी है 5-सितंबर-2020। आज दोस्तों आज की जो सबसे ज़रूरी ताज़ा खबरों की अपडेट्स है अलग अलग राज्यों से जुड़ी, उनकी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। दोस्तों धरना स्थल से सीधी खबरों की अपडेट्स आपको मिलेगी, क्योंकि आपको पता है कि आंगनबाड़ी बहनों द्वारा पिछले कई दिनों से धरना प्रदर्शन के ऊपर धरना रैली द्वारा अपनी मांगों को सरकार के समक्ष रखे हुए हैं। सरकारी कर्मचारी घोषित करने की मांग है, साथ ही समान काम समान वेतन लाभ भी इनको दिया जाना चाहिए। चलिए फ्रेंड जान लेते हैं आज की सबसे पहली अपडेट्स। सबसे पहली खबर यहाँ पर आप देखो उत्तर प्रदेश के बिजनौर से हैं कि 100 आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को नोटिस हुआ जारी। जी हाँ दोस्तों, बिजनौर आंगनबाड़ी विभाग में 62 साल की आयु पूरी कर चुकी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं की सेवा समाप्त की जाएंगी। इनकी जगह पर दूसरी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं को नियुक्त किए जाने की उम्मीद है। इस संबंध में शासनादेश आ गया है। विभाग ने 100 से ज़्यादा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं को नोटिस भेज दिए गए हैं। महिलाओं व नौनिहालों से कुपोषण को खत्म करने के लिए साल 1975 में महिला एवं बाल विकास एवं पोषण विभाग की स्थापना की गई थी और योजनाओं का लाभ पात्रों को देने के लिए तब आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं को तैयार तैनाती की गई थी। विभाग में आंगनबाड़ियों को नियुक्त तो कर लिया गया था, लेकिन इनकी सेवानिवृत्ति पर कोई विशेष ध्यान नहीं दिया गया था। नियुक्ति के 45 साल बाद भी कार्यकर्ता व सहायिकाएं विभाग में काम कर रही हैं। अब शासन ने 62 साल की आयु पूरी कर चुकी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं को सेवानिवृत्त करने का फैसला लिया है। जिले में 3236 आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हैं, जिनमें करीब 2900 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता व इतनी ही सहायिकाएं काम करती हैं। और इनमें से जो भी जो 62 साल की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है व सहायिकाएं हैं, उनको अब रिटायरमेंट का नोटिस जारी कर दिया गया है। और अगली जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो नारनौल से है कि मांगों को लेकर आशा कार्यकर्ताओं का धरना है जारी। जी हाँ दोस्तों, आशा वर्कर्स यूनियन संबंधित सीटू एवं सर्व कर्मचारी संघ ने अपनी मांगों को लेकर मंगलवार को लघु सचिवालय पार्क में 11 से 2 बजे तक धरना दिया और इसकी अध्यक्षता ब्लॉक सचिव रेखा ने की है, जबकि संचालन जिला सचिव कमलेश ने किया है। बैठक को संबोधित करते हुए जिला सचिव ने कहा है कि सरकार के आश्वासन के बाद आशाओं ने अपनी हड़ताल स्थगित कर दी। वहीं सरकार ने यूनियन से 10 दिन का समय मांगा है और मगर यूनियन ने सरकार को 15 दिन का समय दिया है, लेकिन मांगे पूरी होने तक उनका धरना लगातार जारी रहेगा। और उन्होंने कहा है कि आज भी जिला के स्वास्थ्य केंद्रों पर आशा कार्यकर्ताओं को धरना जारी है। और अगली अपडेट निकल कर आ रही है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो आंगनबाड़ी केंद्रों में जो टीकाकरण होते हैं उनसे संबंधित बहुत ही जरूरी अपडेट्स है। जो, जो भी आंगनबाड़ी बहन इस वीडियो को देख रही हैं अंत तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके लिए एक वीडियो बनी है तो आपके लिए जो जरूरी खबरें हैं वो इस वीडियो में है, तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। साथ ही अच्छी लगे तो लाइक भी कर लीजिएगा और दोस्तों अपने आंगनबाड़ी बहनों के साथ वीडियो को शेयर भी जरूर कर लीजिएगा।
आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की हड़ताल से मासिक टीकाकरण हुआ प्रभावित। जी हां दोस्तों, प्रखंड क्षेत्र में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के हड़ताल पर चले जाने के कारण बुधवार को आंगनबाड़ी केंद्रों पर होने वाली मासिक टीकाकरण पूर्ण रूप से बाधित रहा। और बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने सत्रह सूत्री मांगों को लेकर सरकार के समक्ष रखा गया था और सेविका सहायिकाओं का मानदेय बढ़ोतरी का मांग प्रमुख था। मांगों को लेकर वर्चुअल वार्ता भी हुई थी, लेकिन अभी तक सेविका व सहायिकाओं का मानदेय बढ़ोतरी की मांग पर कोई पहल नहीं किए जाने के बाद भी सेविका और सहायिका इकतीस अगस्त से 6 सितंबर तक सांकेतिक हड़ताल पर हैं और मासिक टीकाकरण प्रत्येक माह के पहले बुधवार से क्षेत्र के आंगनबाड़ी केंद्रों पर आयोजित किया जाता है और अधिकांश केंद्रों पर टीकाकरण बाधित रहा है। नगर पंचायत क्षेत्र के आंगनबाड़ी केंद्र 106 सिलावड़ी एवं पर एएनएम तो सभी उपकरणों के साथ पहुंची, पर आंगनबाड़ी का सहयोग नहीं मिलने से टीकाकरण नहीं हो पाया है। और अगली जो अपडेट दोस्तों इस फोटो की देखकर आपको पता चल गया होगा कि उगाई के विरोध में आशा बहू ने सीएम को घेरा है। जी हाँ दोस्तों, इस फोटो में भी आप देख सकते हो कि साइड में सीएमएचओ और साथ ही सामने आंगनबाड़ी बहन है, उनके बीच वार्ता हो रही है। अपडेट उन्नाव से है कि औरास ब्लॉक क्षेत्र की आशा बहू ने अवशेष भुगतान के नाम पर वसूली किए जाने के विरोध में गुरुवार को मुख्य चिकित्सा अधिकारी का घेराव किया और उनका आरोप था कि अस्पताल ने एक अधिकारी के नाम पर स्वास्थ्य कर्मी ने एक लाख से अधिक की वसूली की है। औरास ब्लॉक क्षेत्र की आशा बहू ने दो दिन पूर्व औरास सीएचसी में विरोध प्रदर्शन कर आरोप लगाया था कि आशा बहुओं का बकाया एरियर भुगतान करने के नाम पर वह तैनात एक कर्मचारी ने संगिनी के माध्यम से भुगतान करने के लिए हर आशा बहू से बारह सौ बारह सौ रुपये जमा करने को कहा गया था। और अगली जो अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो, जो आंगनबाड़ी केंद्र वर्तमान समय में बंद चल रहे हैं दोस्तों, आपको बताएं कि कोरोना महामारी का कोहराम जारी है। इसी बीच स्कूल कॉलेज तो बंद ही है, साथ ही साथ आंगनबाड़ी केंद्र भी बंद है। इसी बीच दोस्तों छत्तीसगढ़ शासन ने महिला एवं बाल विकास विभाग ने आंगनबाड़ी केंद्रों पर टीकाकरण कार्य करने के लिए केंद्र खोले जाने के लिए एक आदेश जारी किया। वो आदेश भी आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो, समस्त संभागीय आयुक्त छत्तीसगढ़, समस्त कलेक्टर छत्तीसगढ़, समस्त जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग, स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस तथा गर्म भोजन प्रदान करने हेतु आंगनबाड़ी केंद्र खोलने के विषय के अंतर्गत यह आदेश जारी किया गया है। कोविड नाइन्टीन के कारण 14 मार्च 2020 से आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन बंद रखते हुए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा हितग्राहियों के घर पहुंचाकर सूखा राशन प्रदान किया जा रहा है और बच्चों के पोषण स्तर को बनाए रखने एवं स्वास्थ्य सुविधा के लिए वर्तमान व्यवस्था प्रभावी नहीं है, अर्थात इस वर्तमान व्यवस्था में कुपोषण के स्तर पर कमी लाने की कठिनाई होती है। और राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे चरण चार में राज्य में कुपोषण की दर सैंतीस प्रतिशत रह गई है और अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां जैसे डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ जैसी संस्थाओं को मानना है कि कोविड नाइन्टीन के कारण कुपोषण में बढ़ोतरी हो सकती है, अतः कुपोषण की रोकथाम के लिए कारगर कदम उठाए जाने की आवश्यकता है। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कुपोषण की देखते कुपोषण की जो बीमारी है इसको देखते हुए छत्तीसगढ़ सरकार ने दोस्तों आंगनबाड़ी केंद्र खोलकर वहाँ पर दोस्तों जो भी टीकाकरण का कार्य है, जो भी खाद्य सुरक्षा प्रदान करने के जो प्रावधान है उनको देने के लिए, टीकाकरण करने के लिए आंगनबाड़ी केंद्र खोलने के लिए आदेश जारी किया गया है। सात सितंबर 2020 से दोस्तों ये आंगनबाड़ी केंद्र खोले जाएंगे। और इसी तरह की एक और अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, एक ऑनलाइन न्यूज़पेपर उसी के माध्यम में अभी छपी थी दोस्तों बड़ी खबर, सात सितंबर से खुल जाएंगे संघ में नियम और शर्तों के साथ आंगनबाड़ी केंद्र। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो छत्तीसगढ़ से हैं कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच प्रदेश के आंगनबाड़ी केंद्र खोले जाने का फैसला सरकार ने ले लिया है। कोरोना की वजह से 14 मार्च 2020 से प्रदेश के आंगनबाड़ी केंद्र बंद है और प्रदेश सरकार ने इस इस कदम के लिए कुपोषण को कारण बताया है। और प्रदेश सरकार द्वारा जारी निर्देश में कहा गया है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए आंगनबाड़ी केंद्रों में व्यापक सावधानियां बरतने के निर्देश भी दिए गए। दोस्तों मैंने आपको सबसे पहले वो आदेश बताया था, उस आदेश की आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बाद में इसे आप ध्यान से पढ़ भी सकते हो। और जो भी छत्तीसगढ़ की रहने वाली आंगनबाड़ी बहनें वो इस वीडियो को देख रही हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस आदेश के लिए इस वीडियो को अपने आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। और अगली जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो, सात से प्रखंड मुख्यालय पर प्रदर्शन करेंगी आशा कार्यकर्ता। जी हाँ दोस्तों, बिहार के बेगूसराय से अपडेट लगाई गई है कि बिहार राज्य आशा संघ के बैनर तले सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बछवा में गुरुवार को बैठक हुई। इसकी अध्यक्षता किरण कुमारी ने की है और बैठक शुरू होते ही सर्वप्रथम आशा कार्यकर्ताओं ने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को श्रद्धांजलि दी और बैठक में आशा कर्मियों की समस्याओं पर संघ की राज्य उपाध्यक्ष सरिता राय ने कहा कि जब तक सरकार हमारी मांगे नहीं मान लेती तब तक संघर्ष जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि आशा कार्यकर्ता अपनी मांग के समर्थन में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बछवा के मुख्य द्वार पर सात एवं आठ दिसंबर सितंबर को दो दिवसीय धरना प्रदर्शन करने का निर्णय भी ले लिया है। और अगली जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो, पंजाब आंगनबाड़ी मुलाजिम यूनियन महिलाओं के महिलाओं से धक्केशाही के खिलाफ आंगनबाड़ी वर्करों ने सरकार के खिलाफ की है नारेबाजी। जी हाँ दोस्तों, अपडेट यहाँ पर आप देख सकते हो कि बोली सात सितंबर को डीजीपी दफ्तर के आगे किया जाएगा रोष प्रदर्शन। जी हाँ दोस्तों, पंजाब आंगनबाड़ी मुलाजिम यूनियन की तरफ से राज्य में महिलाओं के साथ हो रहे धक्केशाही के खिलाफ मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के नाम जिला स्तर पर जिला प्रशासन के माध्यम से मांग पत्र सौंपे गए और इस दौरान यूनियन की जिला प्रधान इंद्रपाल कौर दिलाल दियालपुरा की अगुवाई में इक्कीस मेंबरी कमेटी ने डीसी को मांग पत्र सौंपते हुए पंजाब में महिलाओं की बदहाली को रोकते हुए मांग की है। और अगली जो अपडेट दोस्तों यहाँ पर आप देखो, सेवा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने शिवपुरी फतुई में पांच पौधे के नाम पर लगाए। जी हाँ दोस्तों, बेटे के नाम पर लगाए पौधे। दोस्तों अगली अपडेट निकल कर आ रही है, शुरू हुई तैयारी आंगनबाड़ी केंद्र खोलकर गर्म भोजन देने का निर्णय। जी हाँ दोस्तों, अपडेट बालोद से है कि जिले में चौदह मार्च से अब तक बंद चौदह सौ से अधिक आंगनबाड़ी केंद्र को सात सितंबर से दोबारा खोला जाएगा। प्रवेश के पहले किसी बच्चे या गर्भवती महिला को बुखार या ठंड बीमारी के कारण लक्षण ठंड के साथ कपकपी आना, मांसपेशियों में दर्द, सिर दर्द, गले में खराश, स्वाद या पता न चलना, डायरिया, बुखार लक्षण दिखने, पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आया है या नहीं, ये सब जानकारी कार्यकर्ता व सहायिका रखेंगी। तो दोस्तों ये थी पूरी आज की अपडेट्स आंगनबाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी जो मुख्य खबरों की अपडेट्स थी वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल गई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा, साथ ही चैनल पर फर्स्ट बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर जरूर प्रेस करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.